हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे हैदराबाद की बहुत ही फेमस रेसिपी और ये खाने में बहुत खास्ता होती है। इसे खजूरी बिस्किट कहते हैं और बनाने में बहुत ही आसान है। इसे आप एक महीने तक स्टोर करके रख सकते हैं, ये ख़राब नहीं होते हैं और ये क्रिस्पी बने रहते हैं। I hope आपको ये रेसिपी ज़रूर पसंद आएगी। तो फ्रेंड्स, आइए देखिए इसे कैसे बनाते हैं। पहले डो बनाएंगे। इसके लिए लिया है डेढ़ कप मैदा। मैदा में ऐड करेंगे आधा कप गेहूं का आटा, एक चौथाई कप सूजी। सबको अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। मिक्स करने के बाद अब हम इसमें ऐड करेंगे एक चौथाई कप डेसिकेटेड कोकोनट, एक कप पिसी हुई चीनी, मीठा कम या ज़्यादा आप अपने हिसाब से कर लें, एक टेबलस्पून क्रश किया हुआ सौंफ, आधा टेबलस्पून इलायची पाउडर। इसे भी आटे में अच्छे से मिक्स कर लेंगे। सभी चीज़ों को यहाँ पे मिक्स कर लिया है। अब आटे में थोड़ा सा जगह बना लिया है और इसमें डालेंगे एक चौथाई कप तेल और इसे मिक्स करेंगे। तेल या घी आप किसी भी चीज़ का इस्तेमाल कर लें। अच्छे से हाथ से मसलते हुए इसको मिक्स करेंगे। दो से तीन मिनट में ये मिक्स हो जाएगा, ये देखिए। इसके बाद अब हम इसका डो बनाएंगे। आधा कप पानी लिया है, थोड़ा-थोड़ा करके पानी डालते हुए इसे मिक्स करते हुए इसका सॉफ्ट डो बना के तैयार करेंगे। तो ये देखिए पूरा आधा कप पानी लग गया है इसे मिक्स करने में। अभी हम इसे बहुत ज़्यादा नहीं गूँथेंगे, बस अच्छे से बाइंड करके इसको रेस्ट के लिए रख देंगे। तो ये देखिए डो बन गया है। अब हम इसे ढक के 15 मिनट तक के लिए छोड़ देते हैं, तब तक हमारा डो सेट हो जाएगा। डो सेट हो चुका है। इसे अच्छे से थोड़ा सा और मसल के गूँथ लेते हैं, जिससे कि ये और भी ज़्यादा सॉफ्ट हो जाएगा। सूजी भी फूल चुकी है, तो ये थोड़ा सा पहले से हार्ड हो गया है। अब हम इसे दो भाग में कर लेते हैं। बड़ी सी लोई बना ली है, इसे गोल कर लेते हैं और अब हम इसे बेलेंगे। तो यहाँ पे मोटी सी रोटी बेलेंगे, बहुत ज़्यादा पतली नहीं करेंगे और ना ही बहुत ज़्यादा मोटी रखेंगे। बेल लेने के बाद अब हम इसे कट करेंगे। किनारे से एक्स्ट्रा पार्ट निकाल देते हैं और इसे पहले लंबाई में एक इंच की चौड़ाई रखते हुए कट करेंगे।
और इसको जैसे काजू कतली का शेप होता है, बिल्कुल वैसे ही शेप में काटेंगे। तो इस तरह से लंबाई में स्ट्रिप काट लेने के बाद अब हम इसे ऐसे तिरछा कट करेंगे। तो ये देखिए और इसकी मोटाई देखिए, बहुत ज़्यादा पतला नहीं रखा है मैंने। तो इसी तरह से सारे हम कट कर लेते हैं। चाकू को ऐसे टेढ़ा करके कट लगाएँगे तो बिल्कुल काजू कतली के शेप में ये कट होगा। अब हम इसे तलते हैं, ये सारे पीस कट कर लिए हैं। कढ़ाई में तेल गरम हो चुका है। इसे तलने के लिए तेल बहुत ज़्यादा गरम नहीं चाहिए, हल्का मीडियम गरम ही चाहिए। और जब तेल में छोड़ेंगे ये सारे खजूरी तो गैस का फ्लेम इस समय लो रखेंगे और लो फ्लेम पर हम इसे अभी बिल्कुल भी टच नहीं करेंगे। धीरे धीरे आप देखेंगे कि ये जैसे जैसे गर्म होता जाएगा तेल में, वैसे ही ये फूलना शुरू हो जाएगा और तेल के ऊपर आने लगेगा। ये देखिए, और फूलने लग गया है, साइज़ में ये डबल हो जाता है। तो अब इस समय जब ये तेल के ऊपर आ जाए तो गैस का फ्लेम मीडियम कर लेंगे। और अब ये एक तरफ़ से सिक चुके हैं तो बिल्कुल हल्के हाथ से फॉर्क या फिर चम्मच ले लें और एक एक करके इसे पलट लें। अभी ये बहुत सॉफ्ट है तो कलछी या फिर चिमटे की मदद से बिल्कुल भी नहीं पलटे। एक एक पीस को हम ऐसे पलट देंगे। और कितने फूले हुए हैं ये देखिए। दूसरी तरफ़ से भी हम इसे ऐसे ही सेकने देंगे। अलट पलट के हम इसे सेक लेंगे और ये देखिए, बिल्कुल लाइट गोल्डन ब्राउन हो चुके हैं और ये क्रिस्पी हो चुके हैं। तीन से चार मिनट लगेंगे इसे अच्छे से तेल में तलने में। अब ये सिक चुके हैं और एकदम क्रिस्पी हो चुके हैं। ये देखिए तो इसे तेल में से निकाल लेते हैं। हल्का सा टेढ़ा कर लेंगे कलछी को ताकि एक्स्ट्रा ऑयल वापस कढ़ाई में चला जाए। और एक बैच हमने फ्राई कर लिया है। ये देखिए, बहुत ही बढ़िया होते हैं ये बिस्किट। दूसरा बैच भी इसी तरह से फ्राई करेंगे। गैस का फ्लेम एकदम लो कर लेंगे और लो फ्लेम पर ही हम इसे थोड़ी देर तक जब तक ये तेल के ऊपर ना आ जाए सेकने देंगे। इसके बाद अलट पलट के दोनों तरफ़ से हम इसे क्रिस्पी हो जाने तक मीडियम फ्लेम पर फ्राई करेंगे। और ये देखिए, दूसरा बैच भी बन चुका है। इसी तरह से पाँच बैच में ये सारे हमने बनाए हैं और बहुत ही स्वादिष्ट होते हैं ये खाने में, क्रिस्पी भी होते हैं, खास्ता भी होते हैं और बीच में हल्का सा सॉफ्ट भी होता है ये। और इस तरह से हमने यहाँ पे सारे खजूरी बिस्किट बना के तैयार कर लिए हैं। बहुत ही सॉफ्ट, बहुत ही बढ़िया, एकदम तोड़ के दिखाती हूँ आपको, ये देखिए। तो फ्रेंड्स, अगर आपको आज की रेसिपी पसंद आए तो इसे लाइक कर दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।